हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका ऑनलाइन जीके सॉल्यूशन में। दोस्तों आज हम आपके लिए लेके आए हैं Bihar Daroga part practice set 5। जी हाँ दोस्तों, इसमें हम आपको आज के कुछ और करंट अफेयर्स के क्वेश्चन और जीके के क्वेश्चन बताने वाले हैं जो कि आपके एग्ज़ाम में आ सकते हैं। तो इसका प्रैक्टिस आप ज़रूर करें, रिवीजन ज़रूर करें। चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे इसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो हमारा पहला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से किस काल के प्राचीन सोने के सिक्के को दिनार तथा चांदी के सिक्के को रूपक कहा जाता था? हमारे ऑप्शन हैं मौर्य काल, गुप्त काल, सातवाहन काल, मुगल काल। दोस्तों सही जवाब जो है वो है गुप्त काल। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, निम्न में से कौन सा चीनी यात्री हर्षवर्धन के शासक काल में भारत आया था? हिनसांग, मेगास्थनीज, अल बरूदी, फरहान। तो दोस्तों हमारा सही ऑप्शन जो होगा वो होगा हिनसांग। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, हड़प्पा के संदर्भ में निम्न कथनों में से कौन सा कथन गलत है? 1921 में हड़प्पा की खोज राखाल दास बनर्जी ने किया था। यहाँ के स्वस्तिक चिन्ह प्राप्त हुआ था। हड़प्पा पाकिस्तान के मोटोगोमरी जिले में स्थित था। हड़प्पा रावी नदी पर स्थित था। तो दोस्तों हमारा सही आंसर जो होगा वो होगा ए, 1921 में हड़प्पा की खोज राखाल दास बनर्जी ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन तक बढ़ते दोस्तों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस ऋग्वैदिक नदी प्राचीन नाम परुष्णी था? हमारे ऑप्शन हैं चिनाब, झेलम, व्यास, रावी। तो दोस्तों हमारा जो सही जवाब होगा वो होगा रावी। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, भारत की स्वतंत्रता प्राप्ति के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष निम्न में से कौन था? हमारे ऑप्शन है वल्लभ भाई पटेल, जेबी कृपलानी, सरोजिनी नायडू, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। दोस्तों हमारा सही जवाब जो होगा वो होगा जेबी कृपलानी। नेक्स्ट क्वेश्चन तक बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान किस अनुसूची में अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन और नियंत्रण के बारे में उपलब्ध है? हमारे ऑप्शन हैं ए चौथी, बी पांचवी, सी छठी, डी सातवीं। तो हमारा सही आंसर जो है दोस्तों वो है बी पांचवी।
नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षुद्र ग्रह किन दो ग्रहों के बीच में स्थित है? हमारे ऑप्शन है मंगल और बृहस्पति, बुध और शुक्र, अरुण और वरुण, मंगल और शुक्र। तो दोस्तों इसका सही जवाब जो होगा वो होगा ए, मंगल और बृहस्पति। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किसका रूपांतरित रूप कार्टजाइट है? हमारे ऑप्शन है बेसाल्ट, ग्रेनाइट, चूना पत्थर, बलुआ पत्थर। दोस्तों हमारा सही जवाब जो होगा वो होगा डी, बलुआ पत्थर। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, भारत का 28वां राज्य निम्न में से कौन 15 नवंबर 2000 ईस्वी में बना? हमारे ऑप्शन है झारखंड, उत्तराखंड, तेलंगाना या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों भारत का 28वां राज्य जो है 15 नवंबर 2000 ईस्वी को बना वो है झारखंड। तो हमारा ए ऑप्शन सही जवाब होगा। 10वां क्वेश्चन, कोपनहेगन निम्नलिखित में से किस देश की राजधानी है? हमारे ऑप्शन है दोस्तों पोलैंड, डेनमार्क, बुल्गारिया, स्विट्जरलैंड। तो दोस्तों सही जवाब जो होगा वो होगा डेनमार्क। नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी निम्नलिखित में से कौन सी है? हमारे ऑप्शन है कृष्णा, नर्मदा, गोदावरी, गंगा। दोस्तों गोदावरी जो है वो प्रायद्वीप भारत की सबसे लंबी नदी मानी जाती है, इसलिए हमारा सही आंसर जो है वो सी गोदावरी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन तक बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, फिनिक्स आश्रम की स्थापना किसने किया था? तो फिनिक्स आश्रम का स्थापना दोस्तों महात्मा गांधी ने किया था। तो सी ऑप्शन हमारा सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। हंटर शिक्षा आयोग का गठन किस वायसराय के शासनकाल में किया गया था? हमारे पास ऑप्शन है Lord Canning, Lord Ripon, Lord Hardinge, Lord Cornwallis. हमारा सही जवाब जो होगा दोस्तों वो होगा B, Lord Ripon. Next question की तरफ बढ़ते दोस्तों, संविधान के किस अनुच्छेद में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर महाभियोग चलाने जाने का प्रावधान है? हमारे ऑप्शन है दोस्तों 356, 124, 155, 256। तो दोस्तों इसका सही आंसर जो होगा वो होगा बी, 124।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, Yonex Thailand open badminton tournament 2021 महिला एकल विजेता निम्न में से कौन है? तुम्हारे ऑप्शन है Carolina Marin, Tai Tzu Ying, PV Sindhu या एरिना संबालेका। दोस्तों Yonex Thailand open badminton tournament 2021 महिला एकल की विजेता जो थी वो थी कैरोलिना मारिन। तो हमारा ए ऑप्शन सही जवाब होगा। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, फिर हम कल आपके लिए दूसरा प्रैक्टिस सेट लेकर हाजिर होंगे। दोस्तों हमें कमेंट करके आप ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। धन्यवाद।